सच्चियां मोहब्बतां निभावांगा, रांझिया मैं तेरा कहलावांगा, एक वारी दिल लग जाने दे।
Hi friends, aaj ki is video में हम कुछ इस प्रकार से video editing करने वाले हैं, जैसा कि आप video के स्टार्टिंग में देख चुके हो। तो फ्रेंड, इस video को बनाने के लिए हमें एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है Kinemaster. तो इसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, editing के लिए अपने Kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पर हम अपने Kinemaster एप्लीकेशन में आ गए हैं। आने के बाद यहाँ पर हमें प्लस के आइकन पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर हम 16.9 का रेशियो लेंगे। लेने के बाद यहाँ पर हमें क्रिएट पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड, यहाँ पर हम सबसे पहले अपने फोटोज को ऐड करेंगे। तो जिस भी फाइल में आपका फोटोज फाइल को ओपन कर लेना है एंड यहाँ से आपको अपने फोटो को ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को आप अपने अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हो। यहाँ पर आप जितने सेकंड का बनाना चाहते हो उतने सेकंड यहाँ आप इसकी ड्यूरेशन को रख सकते हो। तो देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पर हमने अपने ड्यूरेशन को बड़ा कर लिया है। अब यहाँ पर आपको पेन एंड जूम में आना है और जो है हमें दो लाइनें दिखाई दे रहे हैं इस पर हमें टच करना है और फोटो को हमें दोनों फिंगर से जूम करके फुल स्क्रीन में सेट कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से आपको सेट कर लेना है। सेट करने के बाद यहाँ से बैक आएंगे और यहाँ पर हमें नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर एक सी बैगनेट को ऑन कर देना है एंड यहाँ से हम बैक आएंगे और स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड्स, में अपना ब्लू एंड ग्रीन स्क्रीन का टेम्पलेट ऐड करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने टेम्पलेट को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि मैं यहाँ पर जितने फोटोज और वीडियोज का यूज करूंगा उनका सबका लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने टेम्पलेट को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर हमें स्प्लिट स्क्रीन में आना और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर लेना है एंड यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। तो यहाँ पर हमें और नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर हमें क्रोमा की में आना है और इसे हमें एनेबल कर देना है एंड यहाँ पर जो की का कलर है हमारा ग्रीन होना चाहिए। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से, और इसे हमें अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। करने के बाद यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड, इसमें अपना ब्लर इफेक्ट डालेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर इफेक्ट में आना है और यहाँ से बेसिक इफेक्ट में आना है। उसके बाद यहाँ पर हमें फर्स्ट वाले को सिलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ से हम बैक आएंगे और इसे हमें फुल स्क्रीन पे अप्लाई कर देना है। करने के बाद यहाँ पर हमें कोने के साइड में थ्री डॉट पर क्लिक करना और इसे हमें सेंड टू बैक कर देना है एंड यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को हमें यहाँ पर video के एंड तक कर लेना है। करने के बाद यहाँ से बैक आएंगे, स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड, इस video को हमें एक बार सेव कर लेना है। तो उसके लिए यहाँ पर हमें इस एरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सेव एज video पर क्लिक कर देना है और आपका video सेव होना स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड जब तक हमारा video सेव हो रहा है, अगर आपने हमारे video को लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर देना। तो फ्रेंड यहाँ पर हमारा video सेव हो चुका है। सेव होने के बाद यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद इस video को सिलेक्ट करना और इसे हमें डिलीट कर देना है। एंड यहाँ पर इस इफेक्ट को सिलेक्ट करना और इसे भी हमें डिलीट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर हम लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से उसी video को ऐड कर लेते हैं जिस video को अभी अभी एक्सपोर्ट किया था। तो उसी वाले video को यहाँ से आपको ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद यहाँ पर नीचे के साइड में आना है, तो यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन में आना है और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर लेना है। एंड यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। तो यहाँ पर हमें और नीचे के साइड में आ जाना है। तो यहाँ पर हमें आ जाना है क्रोमा की में और इसे हमें एनेबल कर देना है। एंड इसे हमें कुछ इस प्रकार से अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। करने के बाद यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड यहाँ पर हम फर्स्ट वाले फोटो को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर कोने के साइड में थ्री डॉट पर क्लिक करना है और इसे हमें डुप्लीकेट एज लेयर बना लेना है। बनाने के बाद यहाँ पर इसकी साइज को हम जूम करेंगे। जूम करने के बाद यहाँ पर हमें लीफ पर रखना है। रखने के बाद यहाँ पर हमें थ्री डॉट पर क्लिक करना और इसे हमें सेंड टू बैक कर देना है और इसे हमें अच्छे से जूम करके इस फ्रेम में अच्छे से हमें एडजस्ट कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से। करने के बाद यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड्स इसमें अपना एक म्यूजिक का टेम्पलेट ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने टेम्पलेट को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने टेम्पलेट को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर हम क्रोमा की में आएंगे और इसे हमें एनेबल कर देना है। एंड यहाँ पर इसकी साइज को हम थोड़ा सा छोटा करेंगे और लाना है इस साइड में, हमें कोने के साइड में ऐसे करके इसे सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ से हम बैक आएंगे। अब फ्रेंड इसमें अपना एक लिरिक्स Status video ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने लिरिक्स को ऐड कर लेते हैं। ऐड करने के बाद यहाँ पर हमें आ जाना है नीचे के साइड में। तो यहाँ पर हम आ जाएंगे क्रोमा की में और इसे हमें एनेबल कर देना है। एंड यहाँ पर इसकी साइज को भी हम थोड़ा सा छोटा करेंगे। छोटा करने के बाद लाना है इस म्यूजिक के ऊपर हमें कुछ इस प्रकार से ऐसे करके इसे सेट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से इसे सेट कर देना है। करने के बाद यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड्स में अपना एक टेम्पलेट video ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने टेम्पलेट को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने टेम्पलेट को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन में आना और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर लेना है। एंड यहाँ से हम बैक आएंगे तो यहाँ पर हमें और नीचे के साइड में आना है।
तो यहाँ पर हम ब्लेंडिंग में आएंगे और इसे हमें स्क्रीन कर देना है एंड यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। तो फ्रेंड हमारा video कम्प्लीटली बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड आपको video को थोड़ा सा प्ले कर कर दिखाते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड हमारा video कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। अब इसे अपने फ़ोन में सेव करने के लिए यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में सरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्वालिटी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो और सेव एज video पर क्लिक कर देना और आपका video सेव होना स्टार्ट हो जाएगा।